नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए आज हम डिस्कस करेंगे 5-6 January का the Hindu newspaper और PIB that is press information bureau का इंपॉर्टेंट current affairs. तो लीजिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम के बारे में। कल देखिए इस प्रोग्राम को बिल्कुल लॉन्च किया जाएगा और ये प्रोग्राम सेम उसी प्रोग्राम की तर्ज पे है जिसका नाम है एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम, जिसे लॉन्च किया गया था January 2018 में। और एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम का मेनली काम था कि भाई इफेक्टिवली ट्रांसफॉर्म करना 112 most under developed district across the country, ठीक है। और यहाँ पे ये जो ब्लॉक प्रोग्राम होगा इसका क्या काम होगा, यहाँ पे 500 ब्लॉक को ये लोग आइडेंटिफाई करेंगे अक्रॉस स्टेट, ठीक है। तो संख्या को बिल्कुल देख लेना, 500 है, 1000 है, कितना क्या कुछ है, क्योंकि अगर पूछा जाए तो ऐसा ही कंफ्यूजन देखने को मिलेगा आपको, ठीक है गाइस, कंफ्यूज करेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल संख्या को देख लेना, 100 यहाँ पे 500 है और ये जो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम के तहत 112 डिस्ट्रिक्ट थे, ठीक है। उसके बाद में हम बात करते हैं एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम के तहत देखिए जितने भी ये डिस्ट्रिक्ट थे इनका क्या कुछ परफॉर्मेंस है, ये एक पोर्टल है उसके ऊपर बिल्कुल आपको देखने को मिलेगा, जिस पोर्टल का नाम है चैंपियंस ऑफ चेंज। अब देखिए चैंपियंस ऑफ चेंज के बारे में पता होना चाहिए कि भाई एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम से रिलेटेड है या किससे क्या कुछ है, ठीक है। कंफ्यूजन देखने को मिलेगा अगर पूछा जाता है तो कभी। उसके बाद में गाइज हम यहाँ पे बात करते हैं पचहत्तरवां anniversary of Myanmar's freedom from British rule. अब देखिए भारत के कौन से क्या स्टेट नॉर्थ ईस्ट की स्पेशली अगर हम बात करें तो कौन कौन से देश को क्या कुछ टच करते हैं, बिल्कुल अपने देश के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए। दूसरा हम यहाँ पे बात करते हैं सेंटर ने डिक्लेयर किया टीआरएफ को द रेसिस्टेंस फ्रंट जो है टीआरएफ उसको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, तो पूछा जा सकता है, इसकी फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है कि टीआरएफ क्या कुछ है, रिसेंटली चर्चा में था, ठीक है। उसके बाद गाइज हम यहाँ पे बात करते हैं एक नोबेल प्राइज विनर जो है जिनका नाम है एलिस बियालियात्स्की। देखिए इसकी जो नाम में जो स्पेलिंग है विकीपीडिया में थोड़ा डिफरेंट भी देखने को मिलेगा आपको यहाँ पे, तो नो नीड टू वरी, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि जो एलिस बियालियात्स्की जो भी हैं इनके ऊपर केस आ गया और जबकि इनको नोबेल पीस प्राइज़ मिला हुआ है, ठीक है, जबकि इनको जेल में डाले जाने की बातें ये सब चला हुआ, ठीक है। तो आपको बिल्कुल पता होना चाहिए कि भाई जेल में क्यों डाला गया। जैसे 2011 में भी इनके ऊपर केस हुआ था, 2014 में भी केस हुआ था टैक्स इवेजन का, है ना, क्या कुछ है, तो पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, इंडियन एक्सप्रेस में काफ़ी अच्छा दिया हुआ है। उसके बाद में हम बात करेंगे गाइज ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में। अब देखिए ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में बात करें ना तो इसको प्रोड्यूस किया जाता है by splitting water through electrolysis using an electrolyser that is powered by renewable energy. अब ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में बिल्कुल आपको पता होना चाहिए इसकी क्या कुछ एप्लीकेशन है, स्टील में है, रिफाइनरीज में भी बिल्कुल यूज किया जा सकता है, और भी बहुत सारी है, बिल्कुल आपको पता होना चाहिए। और देखिए हमारा जो ग्रीन हाइड्रोजन मिशन है उसका भी पता होना चाहिए कि मेनली उसका क्या टारगेट है। जैसे उसका टारगेट है डेवलप करना कैपेसिटी ऑफ एटलीस्ट पाँच मिलियन मेट्रिक टन, ठीक है, five M M T per annum, ठीक है, बिल्कुल पता होना चाहिए आपको। उसके बाद में ब्लू इकोनॉमी क्या कुछ है, ये सारे इशू जो है ना एनवायरनमेंट को भी कवर करते हैं, नो नीड टू वरी। पहले भी मैंने डिस्कस करवाया 2012 के जो करंट अफेयर है, तो नो नीड टू वरी, ठीक है। उसके बाद में गाइज बात करते हैं गंगा सागर मेला जो है इसको नेशनल स्टेटस मिले, ये कहा है ममता बनर्जी ने। तो ये मेला कहाँ पे क्या, कोलकाता के वहाँ पे होता है, ठीक है, तो बिल्कुल पता होना चाहिए। उसके बाद में गाइस हम बात करते हैं first special police commissioner for Mumbai, किनका इनका नाम है देवेन भारती को अपॉइंट किया गया है, तो पता होना चाहिए। हीट डोम भी चर्चा में है। इंडियन एक्सप्रेस की बात करें तो यूरोप का जो विंटर है वहाँ पे, यूरोप की अगर स्पेशली बात करें तो वहाँ पे कुछ गर्म दिन देखने को मिले हैं जनवरी का जो फर्स्ट वीक है, ये तो हीट डोम का नाम दिया गया। तो कब क्या कंडीशन होती है जिसको हीट डोम कहा जाए, तो देखिए ये कंडीशन जब अकर होती है जब कोई भी क्या एरिया है हाई प्रेशर का वो ट्रैप करे warm air over a region, तब बिल्कुल हीट डोम होता है, उसको कहा जाता है उस प्रोसेस को, ठीक है। उसके बाद में हम बात करते हैं मनोहर इंटरनेशनल एयरपोर्ट चर्चा में है, गोवा का है बिल्कुल, और इंडिया का first festival of inclusion purple fest begin tomorrow in Goa, ठीक है। और मंत्रालय की बात करें तो मेनली सोशल जस्टिस इसके तहत जो भी कुछ करना होता है ये लोग करते हैं, ठीक है। उसके बाद में पीआईबी की हम बात करें नेशनल हाईवे कंस्ट्रक्शन, आप देखिए नेशनल हाईवेज कंस्ट्रक्ट हुए हैं, जो कंस्ट्रक्शन है नेशनल हाईवेज का उसमें आपको इंक्रीजमेंट देखने को मिलेगा 2014-15 से 2020-21 के अगर हम स्पेशली बात करें। और देखिए national highway authority of India जो है इसने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया था for the largest sorry longest continuously laid bituminous lane of 75 kilometre in 105 hours 35 minute Maharashtra के वहाँ पे। देखिए जब ये चर्चा में आया था बिल्कुल हमने डिस्कस किया था, नो नीड टू वरी, कोई टेंशन की बात नहीं है, हम लोग कुछ भी मतलब ऐसा कोशिश करते हैं हमेशा कि कुछ भी ना रहे, सब कुछ कवर करें, ठीक है। उसके बाद में हम बात करते हैं captain Shiva Chauhan, first women officer operationally deployed at Siachen, world का हाईएस्ट बैटल ग्राउंड, ठीक है। उसके बाद में हम बात करते हैं पारसनाथ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है, झारखंड में है। चर्चा में क्यों है, देखिए इसका जो आसपास का एरिया है जिसे पारसनाथ हिल्स भी कहा जाता है, ठीक है, पारसनाथ की पहाड़ियाँ, सामेद शिखर जी पर्वत क्षेत्र, तो सामेद शिखर जी जैन धर्म से संबंधित यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे जो टूरिज्म मंत्रालय है ना वो लोग इस एरिया को डेवलप करना चाहते थे, लेकिन जैन कम्युनिटी का बोलना है कि भाई इससे हमारा जो धर्म है उसको बिल्कुल मतलब एक भावना को उनकी ठेस पहुँचने का ये सब इशू चला हुआ था, पढ़ सकते हैं आप बिल्कुल, ठीक है। उसके बाद में गाइज बात करें बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियम भी चर्चा में है, तो ये ओडिशा में पड़ता है, ये आपको पता होना चाहिए। दूसरा हम बात करें गाइज यहाँ पे देखिए प्रेसिडेंट ऑफ गुयाना और सूरीनेम जो है ना वो अटेंड करेंगे प्रवासी भारतीय दिवस को इंदौर में नेक्स्ट वीक में, ठीक है। तो जब वो करेंगे ना भैया उस दिन डिस्कस कर लेंगे, नो नीड टू वरी। उसके बाद में हम बात करते हैं आज देखिए एशियन एलिफेंट चर्चा में है, नीलगिरी रिजर्व बिल्कुल चर्चा में है, हजार बार कवर किया है, नो नीड टू वरी, ठीक है। टेंशन लेने की कोई बात नहीं, आराम से अपनी पढ़ाई को चार चांद लगाए, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। मिलेंगे एक नए वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए हैव ए ऑसम डे।